हेलो फ्रेंड्स, पार्ट थ्री में आपका स्वागत है और यहाँ पे हम देखेंगे बिजनेस को बिल्ड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा। अभी आपको एक चीज़ तो समझ में आ गई होगी कि हमें वही मालूम है जो हमें मालूम है और जो हमें नहीं मालूम है वो हमें नहीं मालूम है, राइट। बहुत से लोग बोलते हैं यार ट्रेनिंग की क्या जरूरत है, कंसल्टेंसी की इसकी क्या जरूरत है, कोच की क्या जरूरत है, आ, मेरे को बहुत सारा एक्सपीरियंस है। एक्सपीरियंस आपको वही पता है जो आपको पता है और जो नहीं पता है वो आपको सीखना पड़ेगा, राइट। अब मुद्दा ये आता है कि हम सीखने के लिए तैयार है या नहीं तैयार है। दो तरह का माइंडसेट है हमारा। एक तो माइंडसेट है I know that, और जब आप बोलते हो I know that, मुझे सब पता है, मन्ना बद्दू आवड़े, तो आपका क्या होता है, अपॉर्चुनिटी के दरवाजे बंद कर देते हो और आपको ग्रो नहीं करते हो। मैं एक चीज बताता हूँ, जिस जोश और जुनून से आपने धंधा शुरू किया था ना, धंधा शुरू करने के लिए जोश जुनून पैशन लगता है, उससे धंधा तो स्टार्ट कर दोगे, यहां से यहां आ जाओगे, यहां से यहां लंबा जाना है ना हमको, तो हमको सीखना पड़ेगा एक लेवल के बाद, और फिर हमको अपने ऊपर इन्वेस्ट करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। मुद्दा यह आता है कि हम सीखने के लिए तैयार है कि नहीं। तो हमारा माइंडसेट क्या होना चाहिए, I don't know. जब आप बोलते हो I don't know, I am expert of domain expert, मुझे पता है, लेकिन मैं फंक्शनल एक्सपर्ट नहीं हूं, मुझे पता, मुझे जानना है कि अब मेरे को क्या कर, क्या करना है। मेरे को सिर्फ एक आइडिया मिल गया, वो आइडिया मेरे को यहां से यहां ले जाएगा, राइट। तो मेरा माइंडसेट क्या है, I don't know, मैं ओपन अप हूं सीखने के लिए। और जब आप ओपन अप होते हो सीखने के लिए, तब आप ग्रो होते हो, तो आपके दरवाजे खुलते हैं आगे बढ़ने के और चीजें आप welcome करते हो और आप आगे बढ़ते हो। तो सीखना बंद नहीं करना है। मैं आपको बताता हूं, मैंने अपनी एजुकेशन पे 2012 से लेकर अभी तक 31 लाख के ज़्यादा, 31 लाख से ज़्यादा मैं अपने ऊपर लर्निंग पे खर्च कर चुका हूं। और ये इन्वेस्ट करने के चक्कर में ही मुझे ऑर्गेनाइजेशंस मिली जिनके साथ मैंने काम किया, जो छोटे व्यापारी से लेके जो साल का 10 लाख रुपए कमाते थे और जाके हम 1000 करोड़ तक की कंपनी तक पहुंचे जो 1000 CR अर्न कर रही है। सिंगल ओनर से लेके जहां पर 2000 लोग काम करते थे, ऐसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में हमको काम करने का मौका मिला, क्योंकि हमने अपने ऊपर काम किया। हमने बहुत सारे प्रोग्राम, बहुत सारी ट्रेनिंग्स वगैरह, बहुत सारी बुक्स वगैरह पढ़ी, और जब हमने कंपनियों के साथ काम किया तो वहां भी हमको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। और फिर हमने एक सिस्टम बनाया, सफल बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन SBT, जो हमने 250 से ज़्यादा कंपनियों में इंप्लीमेंट किया, प्रूवन स्ट्रेटजी, जिसके थ्रू उनका बिजनेस 20% से लेकर 200% के बीच में ग्रो हुआ। तो सीखना बंद नहीं करना है, राइट। सीखना बंद नहीं करना है। तो दर्द लोगे तभी जाके निकल कर आएगा। तो पेन लेने के लिए तैयार हो जाओ, लर्निंग आपको करना है, नई नई चीजें सीखना पड़ेंगी आपको, क्लियर है। और अभी हम देखेंगे बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए हमें 3 सेंटर्स बिल्ड करना पड़ेंगे। पहले सेंटर का नाम है, अगर हमें बिजनेस को नेक्स्ट लेवल पर लेके जाना है तो पहला सेंटर आता है हमारा centre of profit. Centre of profit में हमें क्या करना है, सेंटर ऑफ प्रॉफिट का पर्पस है हमारी कंपनी का जो टर्नओवर जो है या कैश फ्लो जो है आने वाले 12 महीने में वो कैश फ्लो किस तरह से बढ़ेगा। तो कैश फ्लो पे हमें काम करना है, उसके लिए हमें सेंटर ऑफ प्रॉफिट पे काम करना है। और सेंटर ऑफ प्रॉफिट हमारा 12 महीने का फोकस रहेगा। इसमें हम क्या करते हैं, दो एक्टिविटी स्टार्ट करेंगे। पहले एक्टिविटी का नाम है sales और दूसरी एक्टिविटी का नाम है मार्केटिंग। या आप बोलो पहली एक्टिविटी मार्केटिंग या दूसरी एक्टिविटी sales. तो मार्केटिंग sales, sales मार्केटिंग, ये दो एक्टिविटी हमें स्टार्ट करना है इस सेंटर ऑफ प्रॉफिट में। अब मार्केटिंग का अगर हम देखें पर्पस क्या है, तो मार्केटिंग का पर्पस है मैक्सिमम पोटेंशियल क्लाइंट्स की लीड्स डेटाबेस जनरेट करना, राइट। तो मैक्सिमम पोटेंशियल क्लाइंट्स का डेटाबेस जनरेट करेगा मार्केटिंग, और वो जो डेटाबेस आ रहा है, वो जो लीड आ रही है, उसको क्लोजिंग करने का जो काम रहेगा, वो प्रोसेस जो रहेगा वो sales प्रोसेस रहेगा। तो sales उस लीड को कन्वर्ट करेगा, क्लोज करेगा, उससे क्या आएगा, कंपनी में रोकड़ा आएगा, रेवेन्यू आएगा। तो मार्केटिंग से लीड आया, sales से हमारा रेवेन्यू आया, ये दोनों एक्टिविटी हमें करना है अपनी कंपनी में। अब बहुत सारे लोग गलती क्या कर देते हैं, वो मार्केटिंग और sales को दोनों को भाई बहन समझ लेते हैं, दोनों एक ही चिड़िया का नाम है, दोनों अलग अलग चीज है। मैं गुजरात में जब सेमिनार ले रहा था अहमदाबाद में, बहुत सारे लोग जब मेरे स्टार्टिंग के सेमिनार्स में आते थे, बोलते हैं sir I don't need to do marketing. मैं क्यों? मेरे को वर्ड ऑफ माउथ से धंधा आता है, वर्ड ऑफ माउथ से धंधा आता है। तो मैं बोलता भाई वर्ड ऑफ माउथ से धंधा जो आ रहा है वो सिर्फ तुम्हारे क्या बोलते हैं, अच्छा तुमने जो वैल्यू दी है उसका एक क्रेडिबिलिटी है तुम्हारी, एक बढ़िया क्रीम आ रहा है, अच्छी बात है, मैं तुम्हारे चरण स्पर्श कर सकता हूँ, बहुत अच्छी बात है, लेकिन वर्ड ऑफ माउथ पे तुम्हारा कंट्रोल नहीं है। सामने वाला व्यक्ति आने वाले तीस दिन में कितने लोगों से तुम्हारे बारे में चर्चा करेगा, इसका तुम्हारे पास कोई कोई वो नहीं है, नंबर नहीं है, पैरामीटर नहीं जिससे तुम माप सको उसको, राइट, कोई स्केल नहीं है। तो इससे तुमको नहीं पता सामने वाला कितने लोगों को बात करेगा, कितने लोगों को भेजेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमको एक स्पेसिफिक वो जो आ रहा है वो तो तुम्हारा बोनस है, प्लस आ रहा है तुम्हारा, लेकिन तुम्हारी एक मार्केटिंग होना चाहिए जिससे हमको इतना नंबर ऑफ लीड्स जनरेट करना है स्पेसिफिक। तो मार्केटिंग हमें स्टार्ट करना है। Marketing is different and word of mouth is different. वो तुम्हारा सेल्स सर्विस और जो तुम वैल्यूज क्रिएट कर रहे हो उसकी वजह से आ रहा है, वो अच्छी बात है, बढ़िया है। तो मार्केटिंग तुम्हारी होना चाहिए। दूसरा तुम्हारा sales होना चाहिए। sales में तुम्हें क्या करना है, वहां पर तुम लीड को कन्वर्ट करोगे। सेकंड जो सेंटर आता है वो आता है centre of centre of excellence आएगा तुम्हारा। सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में क्या क्या करते हैं हम लोग, जो चल रहा है उसको और बेटर कैसे कर सकते हैं। लॉकडाउन से पहले जो हम लोग काम कर रहे थे वो हम ऑफलाइन में काम किया करते थे, पूरा का पूरा ऑफलाइन में काम किया करते थे हम लोग, वन टू वन बैठते थे ऑफिस में। फिर लॉकडाउन में हमने चौदह अप्रैल के बाद हमको समझ में आया, चौदह अप्रैल के बाद हमारा पूरा मॉडल चेंज हो गया और फिर हमने अपने मॉडल को चेंज किया। ये सब प्रोसेस जो पार्ट आते हैं वो किसके पार्ट है, ये सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के पार्ट हैं। मतलब जो चल रहा है उसमें और बेटर करो, जो चल रहा है उसमें और बेटर करो। मैं लाइव सेशन ले रहा था, अभी मैं ये रिकॉर्डेड प्रोग्राम लेकर आया हूँ आपके सामने, राइट। तो ये मेरा पहला रिकॉर्डेड प्रोग्राम है जो मैं आपको सेल कर दिया, आपने खरीदा है। तो हमने उसको और बेटर कैसे कर सकते हैं, और बेटर कैसे कर सकते हैं, राइट। तो यहां पर क्या करते हो, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो चल रहा है उसको और बेटर करोगे। मतलब जो मार्केटिंग चल रहा है, जो 2019 में चल रहा था, 2020 में मार्केटिंग में सुधार करके और बेटर कैसे कर सकते हैं। 2020 में वो मार्केटिंग नहीं चला जो 2019 में चल रहा था, क्योंकि सबके सबको ऑनलाइन में आना पड़ा, राइट। फिर sales जो हम कर रहे थे वो sales को हमको और बेटर कैसे कर सकते हैं, तो sales जो हम लोग वन टू वन में करते थे फिर हमें जूम में करना पड़ा, ऑनलाइन सेल को डील क्रैक करना पड़ा, तो उसको और बेटर कैसे कर सकते हैं। वन टू वन करते थे, वन टू मैनी में कैसे कर सकते हैं। तो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का काम है जो चल रहा है उसमें सुधार करो, सुधार करो, सुधार करो, सुधार करो, और बेटर कैसे कर सकते हो, राइट। इसमें हम एक और एक्टिविटी स्टार्ट करते हैं। जैसे हमने सेंटर ऑफ प्रॉफिट में दो एक्टिविटी स्टार्ट की थी, यहाँ पर हम एक एक्टिविटी स्टार्ट करेंगे और उस एक्टिविटी का नाम है ऑपरेशंस।
जहां पर हम जो क्लाइंट को जो क्लोज किया है हमने, उन क्लाइंट को हमको हैप्पी एक्सपीरियंस क्रिएट करना है और बढ़िया सी वैल्यू देना है, राइट। जब हम हैप्पी एक्सपीरियंस क्रिएट करेंगे और ज्यादा से ज्यादा वैल्यू देंगे तो वो क्लाइंट क्या होगा, रिपीट बिजनेस मिलेगा और उससे हमको रेफरल्स मिलेंगे, राइट, ताकि हमारा उससे एक लंबा रिश्ता बने, लॉन्ग टर्म रिलेशन बने। तो ये काम जो है तुम्हारा सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का है। उसके बाद तुम्हारा आता है सेंटर ऑफ ग्रोथ, और सेंटर ऑफ ग्रोथ में तुम क्या करते हो, सेंटर ऑफ ग्रोथ में तुम्हारा फोकस रहता है जो भी तुम काम कर रहे हो, जिस भी मार्केट से तुम धंधा ला रहे हो, आने वाले पांच साल में क्या वो मार्केट रहेगा या नहीं रहेगा, नहीं रहेगा तो नया मार्केट तुम्हारा क्या होगा। जो प्रोडक्ट और सर्विस मैं अभी आपको सामने से लेकर आ रहा हूं, ये प्रोडक्ट और सर्विस 2020 में नहीं थे और 2019 में भी नहीं थे, राइट। तो 2020 में जो मैं प्रोडक्ट लेकर आया, ऑनलाइन वाले जो जूम वाले लेकर आया, वो 2019 में नहीं थे, राइट। तो मुझे समझ में आया उस टाइम पे 2020 में जो मैं 2019 तक करते आ रहा था, अब ये 2020 में नहीं चलेगा। तो मुझे सेंटर ऑफ ग्रोथ क्या करता है, अगला मार्केट मेरा, what next market, what's next product, मेरा अगला प्रोडक्ट क्या होगा, अगली टेरिटरी क्या होगी, राइट। हर एक चीज की एक लाइफ साइकिल होती है। तो यहां पर आप एक डिपार्टमेंट तैयार करोगे जिसका नाम है R and D, research and development, जहां पे तुम नए नए प्रोडक्ट, नई नई सर्विस तैयार करोगे मार्केट के हिसाब से, और यहां पर नई नई टेरिटरी आइडेंटिफाई करेंगे हम लोग, राइट। आपको याद होगा टोयोटा कॉलेज की 6000 गाड़ियां निकलती थी महीने में, और एक टाइम आया टोयोटा ने मार्केट को स्मेल किया, फट से टक से टोयोटा को बंद कर दिया, चलते हुए प्रोडक्ट को बंद कर दिया और इनोवा लेकर आ गया मार्केट में, राइट। क्यों किया? क्योंकि अगर हम ट्रांसफॉर्म नहीं होंगे, हम बदलेंगे नहीं, तो दुनिया हमको बदल देगी और कोई और प्लेयर ले लेगा। मार्केट का टेस्ट बदल रहा है तो हमको बदलना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? तो ट्रांसफॉर्मेशन जरूरी है, इनोवेशन जरूरी है। जिस तरह से हम लोग भी काम कर रहे हैं अपने अलग अलग चीजों पे, तो हम सबको इस पे काम करना है। ये सब ट्रांसफॉर्मेशन का पार्ट है। भले क्वालिटी अच्छी नहीं है, फिर और इंप्रूव होगी और इंप्रूव होगी, उससे मैटर नहीं करता है। लोग आपको कंटेंट चाहिए, आप लॉन्च तो करो, परफेक्शन के चक्कर में मत जाओ। Don't be perfect, just launch your version 1। मैं सिंपली जस्ट मोबाइल के सामने रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पहले ट्रायल एंड टेस्ट में पहला प्रोग्राम लेकर आया हूँ, लेकिन ये प्रोग्राम में बहुत वैल्यूएबल कंटेंट है, पूरा जो भी प्रोग्राम दे रहा हूँ। इस प्रोग्राम को जो हम लोग 25,000 में सेल किया करते थे 3 दिन के प्रोग्राम में, फिर हमने लॉकडाउन में इसको 5,000 में सेल किया। आपने क्या प्राइस दिया आपको मालूम है इस प्रोग्राम का, वही हार्डकोर कंटेंट दे रहा हूँ और इसके प्रोग्राम का कंटेंट इंपॉर्टेंट है। अब ये ताजमहल में रिकॉर्ड करूँ या जेडब्ल्यू मैरियट में रिकॉर्ड करूँ, इंपॉर्टेंट ये नहीं, इंपॉर्टेंट आपके लिए आपको इसमें से एक एक पॉइंट मिल रहा है, ये कंटेंट वैल्यूएबल है या नहीं है, यस और नो। तो मैं आपको ज्यादा से ज्यादा वैल्यू दे रहा हूं। इसी तरह से हमको अपने क्लाइंट को वैल्यू देना है। क्लाइंट को चाहिए यार मेरे को ये चाहिए, बस मेरे को ये मिल गया, क्लाइंट इसके लिए बैठा हुआ है आपको। तो आपको लॉन्च करना है, परफेक्शन के चक्कर में नहीं बैठना है। जस्ट डू इट नाउ, अभी कंप्लीट करना है आपको, जस्ट लॉन्च इट. फिर इसके बाद जो वर्जन 2 निकालोगे और इंप्रूव होगा, वर्जन 3 और इंप्रूव होगा, वर्जन 4 और इंप्रूव होगा, राइट। जस्ट लॉन्च वर्जन 1। और कितना भी तैयारी के साथ आप लॉन्च करोगे ना, आपको लगेगा जो मैंने वर्जन 1 निकाला है थोड़ा और बेटर होना जाना चाहिए था, थोड़ा और बेटर हो जाना चाहिए था। तो पहले लॉन्च तो कर दे मेरे भाई, राइट। तो पहले लॉन्च कर दो और उसके बाद फिर आप इंप्रूव करोगे उसको, राइट। आपके कस्टमर्स खुद बताएंगे इसमें कहाँ कहाँ चेंजेस करना है, राइट। तो do it, do it, do it now. अब देखो हमने इतनी सारी एक्टिविटी स्टार्ट की इन 3 सेंटर में। पहली जो एक्टिविटी थी हमारी वो क्या थी, से मार्केटिंग हमने स्टार्ट की, फिर sales हमने स्टार्ट की, फिर हमने ऑपरेशन स्टार्ट किया, फिर हमने आर एन डी स्टार्ट किया।
अब हो क्या रहा है, मेरा sales में भी इन्वॉल्वमेंट है, सॉरी मार्केटिंग में इन्वॉल्वमेंट है। मार्केटिंग में जब मैं बैठता हूँ तो लीड अच्छी आ रही है, लेकिन मैं देख रहा हूँ वो लीड क्लोज नहीं हो पा रही, तो फिर मैं sales में आके बैठता हूँ, तो sales में मैं कन्वर्जन को कन्वर्ट कर रहा हूँ, क्लोज कर पा रहा हूँ, मेरी टीम हैंडल नहीं कर रही थी। जैसे ही मैं sales में आया मेरा मार्केटिंग डिस्टर्ब हो गया, तो मैं जंप करके वापस से sales में आ जाता हूँ, मार्केटिंग में आ जाता हूँ। अब मार्केटिंग स्मूथ चल रहा है, sales डिस्टर्ब हो गया, तो sales marketing sales marketing sales marketing, यहाँ यहाँ भाग रहा हूँ, फायर फाइटिंग चालू है मेरा। अब मेरे कंपनी में बहुत सारे कस्टमर आ गए, इनको सर्विस नहीं मिल पा रही है, यहाँ पर कस्टमर ने चढ़ाई कर दी, तो मैं फट से जंप करके यहाँ पे ऑपरेशन में आ जाता हूँ और कस्टमर के एस्केलेशन को हैंडल करता हूँ, उसकी प्रॉब्लम को सॉल्व करता हूँ और वहाँ पर उनको हैंडल करता हूँ, वो सारी चीज़ें सॉल्व हो जाती है। जैसे ही मैं ऑपरेशन में उतरता हूँ, वैल्यू क्रिएट करना शुरू करता हूँ, ये दोनों डिपार्टमेंट डिस्टर्ब हो जाते हैं। इन तीनों में फायर फाइटिंग के चक्कर में जो मेरा आर एन डी जो था वो पूरी तरह से रुका पड़ा है। अब मुझे बताओ, अगर ओनर डिपेंडेंसी, मेरी डिपेंडेंसी, मेरा इन्वॉल्वमेंट इन सारी जगहों पे रहेगा, मार्केटिंग में, sales में, आर एन डी में और ऑपरेशन में, सब जगह रहेगा, तो क्या जो मेरा रिजल्ट एफिशिएंसी है या एक्शन कंसिस्टेंसी है वो ज्यादा रहेगी या कम रहेगी? अगर मेरा इन्वॉल्वमेंट ज्यादा रहेगा, हर जगह पे मैं हर डिपार्टमेंट में घुसा पड़ा हूं, तो एक्शन निकालने की जो कलाकारी वो ज्यादा रहेगी या कम रहेगी? तो डेफिनेटली जब मैं हर जगह घुसूंगा तो कम रहेगी, क्योंकि जिसमें जाऊंगा जा रहा हूं वहां पे रिजल्ट आ रहा है, बाकी जगह पर नहीं आ रहा है। और जब एक्शन मेरा लो रहेगा तो डेफिनेटली मेरा रिजल्ट ऊपर नहीं, रिजल्ट भी मेरा लो रहेगा। तो मुझे क्या करना है, टीम बिल्ड करनी है पावरफुल, उनको एम्पावर करना है, एक्सपर्ट्स को बिठाना है या आउटसोर्स करना है, ताकि मैं स्मूथली इन चीज़ों से बाहर निकल सकूं और बढ़िया चीज़ें कर सकूं। आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी। अब हम नेक्स्ट फोर्थ पार्ट में मिलेंगे और डिटेल में जानेंगे। Thank you very much.